और गुरु अगर मस्तक पर सवार रहेंगे तो फिर आप नहीं फंसोगे। चंदन विष व्यापत नहीं, लपटे रहत भुजंग। आप ये समझो कि चंदन शीतल होता है, ठंडा होता है, और ये जहरीले सांप जो होते हैं, जहर में क्या होता है, गर्मी ही होती है, जहर गर्म होता है तो गर्मी होती है। तो आप ये समझो कि यानी वो लिपटे रहते हैं, लेकिन चंदन अपनी शीतलता को, ठंडेपन को नहीं छोड़ता है। आप अगर गुरु को सामने रखोगे और गुरु को समर्पित किया रहोगे, अपने को, अपने मन को खास तौर से समर्पित करोगे, तो आपके मन को उधर जाने से गुरु रोकेंगे और आप बचे रहोगे। अब गुरु खुश कब होंगे? जब गुरु के आदेश का आप पालन करोगे, सुमिरन, ध्यान और भजन जो गुरु बताते हैं बराबर करते रहो, उसको जब करते रहोगे, गुरु के वचनों का पालन करोगे, गुरु के वचन को याद रखोगे, सेवा भाव रखोगे, तन मन से सेवा का भाव रखोगे, तब तो बचत हो सकती है, वरना बहुत मुश्किल है। यह दिन ब दिन समय खराब आने वाला है। कलयुग जाने का समय हो रहा है, सतयुग कलयुग में ही आने का तैयार खड़ा है। लिंग पुराण के 40वें अध्याय में लिखा है, सूर सागर में लिखा है, जगन्नाथ दास उड़िया किताब में लिखा है। गुरु महाराज बराबर कहते रहे, कलयुग में कलयुग जाएगा, कलयुग में सतयुग आएगा। तो आना तो है ही है। बैठा न जाए देव ऋषमाली, संत वचन पलटे नहीं पलट जाए ब्रह्मांड, ये कभी गलत नहीं हो सकता है। तो कलयुग जब जाएगा तभी सतयुग आएगा। तो एक कहावत है कि दीपक को जब बुझना होता है तो बहुत तेज जलता है। तो ये कलयुग के अब जाने का धीरे धीरे समय नज़दीक आता जा रहा है, तो ये तो तेज़ी दिखाएगा ही दिखाएगा। तो समझ लो खराब समय आने वाला है। इसलिए आपको शाकाहारी रहना है, नशा मुक्त रहना है, आपको अपराधों से दूर रहना है, आप प्रेमियों यानी सेवा भाव आपको रखना है, परोपकार भाव आपको रखना है, सत्य रूपी धर्म का पालन करना है, सेवा भाव, परोपकार भाव ये सब आपको रखना है। हिंसा हत्या से दूर रहना है, हो सके किसी की मदद कर दो, बुरा मत चाहो। आप भजन भाव भक्ति की ही बात लोगों से करो। जब यह सत्य है कि दुनिया की भाई कोई भी चीज़ आपके अपने काम आने वाली नहीं है, ये सब क्षणिक है, थोड़े सुख के लिए ये है, तो इसमें आप क्यों फंसते हो, इससे आप थोड़ा सा दूर रहो।